नमस्कार, जय हिंद। मैं भरत गुप्ता आपका जोरदार स्वागत करता हूं। मित्रों कैसे हैं? उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आपका अध्ययन कार्य भी बढ़िया से चल रहा होगा। हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि ट्रॉफिक लेवल क्या है, टी वन क्या है, टी टू क्या है, टी थ्री क्या है, ट्रॉफिक लेवल है क्या, फूड लेवल क्या है, फूड चेन क्या है, फूड वेब क्या क्या है, इन सब जो है इनके बारे में हमने चर्चाएं पिछले लेक्चर में कर चुके हैं। अगर जो लोग नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। चलिए आज हम बात करते हैं पिरामिड क्या है, what is pyramid. Ecosystem में या ecological पिरामिड है क्या? आपने अगर पॉन्ड देखा है, तालाब देखा है, या जू गए हैं, या फॉरेस्ट गए हैं, या ग्रास लैंड में, तो वहाँ पे ecological पिरामिड है क्या? हमें तो आज तक दिखी नहीं, आखिर है क्या पिरामिड? चलिए इसी बात आते हैं, आपको अगर देखा है तो बताइए कमेंट करके, नहीं देखा है तब भी बताइएगा। चलिए पिरामिड है क्या? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, graphical representation of various trophic level का, एक ट्रॉफिक लेवल का दूसरे ट्रॉफिक लेवल का, इनका एक ग्राफिकल ग्राफ के रूप में प्रेजेंट करना, रिप्रेजेंट करना क्या कहलाता है? ecological पिरामिड कहलाता है। सबसे पहले टर्म या कॉन्सेप्ट की बात किया जाए तो एल्टन ने दिया था। टर्म और या कॉन्सेप्ट की बात किया जाए तो एल्टन ने दिया था, एल्टन। इसीलिए ecological पिरामिड का दूसरा नाम एल्टेनियन पिरामिड भी है। इस पर क्वेश्चन पूछा गया है, ecological पिरामिड का दूसरा नाम क्या है? एल्टीनियन पिरामिड है, क्योंकि टर्म या कॉन्सेप्ट सबसे पहले एल्टन ने दिया था। चलिए देखिए, पिरामिड की अगर टाइप की बात किया जाए तो तीन तरह के हमको दिखते हैं। नंबर के हिसाब से पिरामिड ऑफ नंबर, उनकी नंबर अगर संख्या काउंट के हिसाब से अगर देखा जाए तो पिरामिड ऑफ नंबर। दूसरा पिरामिड ऑफ बायोमास, उनका वेट के हिसाब से अगर देखा जाए, ठीक है, तो रिप्रेजेंट किया जाए उनको ग्राफ के रूप में तो पिरामिड ऑफ बायोस। तीसरा pyramid of energy, energy level के बारे में अगर बात किया जाए, ठीक है, उसको ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट किया जाए तो उसको बोलते हैं pyramids of energy. चलिए शुरुआत pyramids of energy से कहते हैं, ठीक है। तो pyramid of energy always upright होती है, हमेशा pyramids of energy की बात किया जाए तो हमेशा अपराइट मिलेगी, ठीक है। ये समझ लीजिए यूनिवर्सल ट्रूथ है और बहुत बार पूछा गया विभिन्न एग्जामों में। इसको इस प्रकार समझते हैं, सन है, सन से जो 100% एनर्जी प्रोड्यूसर कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, केमिकल एनर्जी में, ठीक है, वो उसमें 100% एनर्जी स्टोर होता है। अब प्रोड्यूसर को खाने वाले प्राइमरी कंज्यूमर हैं, हर्बीवोर्स हैं, ठीक है। अब उन्होंने 10% एनर्जी उसका केवल अपने पास स्टोर कर पाते हैं, ठीक है, और 90% हीट और रेडिएशन के रूप में बाहर निकाल देते हैं। अब प्राइमरी कंज्यूमर को खाने वाले सेकेंडरी कंज्यूमर हैं, अब उसका 10% एनर्जी सेकेंडरी कंज्यूमर अपने पास रखता है, बाकी 90% हीट और रेडिएशन के रूप में बाहर निकाल देता है। ऐसे सेकेंडरी कंज्यूमर को खाने वाले टर्सरी कंज्यूमर वो भी दस परसेंट अपने पास रखें, बाकी नाइन्टी परसेंट हीट और रेडिएशन के रूप में बाहर निकाल देते हैं। अगर इनको देखा जाए तो सबसे ज़्यादा एनर्जी किसमें मिलेगी? प्रोड्यूसर में, क्योंकि इन्होंने हंड्रेड परसेंट रखा था। इसके बाद नाइन्टी परसेंट इन्होंने बाहर निकाल के दस परसेंट अपने पास ई टू पर रखा था, उसका दस परसेंट ई थ्री के पास था, नाइन्टी परसेंट बाहर निकल गया था। इस प्रकार देखा जाए तो एनर्जी सबसे ज़्यादा किसमें होता है? सबसे ज़्यादा एनर्जी ई वन में होता है। तो हमने ई वन को सबसे ज़्यादा नीचे रखा, फिर उससे कम ई टू का, फिर उससे कम ई थ्री का, सबसे कम ई फोर का। अगर इनको ग्राफिक के रूप में, ग्राफ के रूप में प्रेजेंट किया जाए तो हमेशा ये पिरामिड के रूप में दिखते हैं। पिरामिड के बेस पे हमेशा ई वन या प्रोड्यूसर पाए जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए कहा जाता है कि pyramid of energy always upright होती है, चाहे ग्रास लैंड ecosystem की बात करें, चाहे फॉरेस्ट ecosystem की बात करें, चाहे पॉन्ड ecosystem की बात करें, हमेशा एनर्जी के पिरामिड अपराइट ही मिलेगा। चलिए, ये दस परसेंट जो स्टोर करता है इसको सब सर्वप्रथम लिंडेमान ने बताया था। किसने बताया था? लिंडेमान ने बताया था। इसीलिए दस परसेंट एनर्जी या टेन परसेंट एनर्जी ला किसने दिया था? लिंडेमान ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट, इस पर क्वेश्चन पूछा है, आपको क्वेश्चन आगे मिलेगा भी। ठीक है, तो ten percent energy law is given by Lindeman. अब देखते हैं हम एक एक पिरामिड के बारे में बात करते हैं। हमने ecological pyramid of energy की चर्चा कर ली है, अब बात करते हैं पिरामिड of number में। तो पिरामिड of number में हमने दो कैटेगरी में बांट दिया है, अपराइट और इन्वर्टेड। अपराइट और इन्वर्टेड। पिरामिड of biomass को भी हमने दो कैटेगरी में बांटा है, अपराइट और इन्वर्टेड। ठीक है, एक सीधा पिरामिड और एक उल्टा पिरामिड। देखिए सीधा पिरामिड कहाँ कहाँ मिलता है? ग्रास लैंड और पॉन्ड ecosystem में नंबर का पिरामिड हमेशा सीधा मिलेगा। तो हमको सीधा वाला नहीं याद करना है, हमको याद करना है इन्वर्टेड वाला, क्योंकि इन्वर्टेड वाला ही ही पूछा जाएगा, सीधा वाला तो हमको याद ही हो जाएगा। ठीक है, अभी ट्रिक से हम याद करवा देंगे इन्वर्टेड वाला। ठीक है, तो इन्वर्टेड वाला कहाँ पे? पिरामिड of number. ठीक है, तो हमेशा ट्री ecosystem है, पिरामिड of number में ट्री ecosystem का उल्टा होता है। ठीक है, अब चलिए देख लेते हैं ग्रास लैंड ecosystem, एक एक हम देखते हैं। ग्रास लैंड ecosystem में की बात किया जाए, सबसे ज़्यादा नंबर किसका होगा? घास का होगा, सबसे ज़्यादा घास का नंबर होगा या जो प्रोड्यूसर का नंबर होगा ई वन। ठीक है, सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर का नंबर होगा, उससे कम उसको खाने वाले टिड्डा होगा। ठीक है, उससे कम किसका नंबर होगा? टिड्डा खाने वाले फ्रॉग होंगे। ठीक है, उससे कम किसका होगा? फ्रॉग को खाने वाले स्नेक होंगे। तो अगर देखा जाए तो सबसे नम, नंबर किसका सबसे ज़्यादा किसका होगा? अगर ग्राफ के रूप में प्रेजेंट किया सबसे ज़्यादा नंबर प्रोड्यूसर ई वन के हो गए, घास के हो गए, उससे कम नंबर होगा कीट पतंगा। ठीक है, उससे कम नंबर होगा फ्रॉग का, और सबसे कम नंबर किसका होगा?
<coughs> स्नेक का। तो देखते हैं कि ये क्या है, हमेशा अपराइट प्रदर्शन करता है, ठीक है। अगर ऐसे पॉन्ड का देखेंगे सबसे ज़्यादा नंबर किसका होगा, फाइटोप्लैंक्टन का होगा, उससे कम नंबर जू प्लैंक्टन का होगा, उससे कम नंबर स्मॉल फिश का होगा, और उसको खाने वाले उससे कम नंबर लार्ज फिश का होगा। तो हमेशा ही मिलता है। अब ट्री ecosystem की बात किया जाए, ट्री ecosystem को पैरासाइटिक, पैरासाइट ecosystem भी कहते हैं, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी हम अलग से चर्चा करेंगे। ट्री ecosystem को पैरासाइट ecosystem भी कहते हैं। अब देखिए सबसे कम नंबर ट्री का होगा, ट्री एक है, सबसे कम नंबर ट्री का होगा, ठीक है। उससे कम नंबर, उससे ज़्यादा उस, उसका होगा बर्ड होंगे, उससे ज़्यादा उस पर रहने वाले बर्ड होंगे, और उससे ज़्यादा नेस्ट पैरासाइट होगा, उससे ज़्यादा हाइपर पैरासाइट और आगे हो जाएगा। तो अगर देखेंगे तो हमको इन्वर्टेड पिरामिड दिखेगा, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा नंबर मिलेंगे जो पैरासाइट या हाइपर पैरासाइट होंगे, उससे कम नंबर मिलेंगे बर्ड के होंगे, ठीक है, और उससे कम, सबसे कम नंबर किसके होंगे, ट्री के होंगे। तो ट्री का पिरामिड हमेशा इन्वर्टेड मिलता है, ठीक है। अब बात करें पिरामिड ऑफ biomass, biomass मतलब वेट के हिसाब से अगर हम सबका वेट तोले और जो हमको रिलेशन मिले उसको पिरामिड के रूप में या ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करें तो उसको बोलेंगे पिरामिड ऑफ biomass. चलिए देखते हैं, इसको भी ऐसे समझते हैं। अगर ग्रास लैंड की पिरामिड की बात किया जाए तो सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा घास का, अगर घास ecosystem की बात किया जाए सबसे ज़्यादा आपको घास देखने को मिलेगा, सबसे वजन किसका ज़्यादा होगा, घास का होगा, ठीक है। अब उससे कम उसके, उससे कम उसके रैबिट वालों, रैबिट का वेट होगा, ठीक है, और उसको रैबिट से कम वेट लायन खाने या कह लीजिए लोमड़ी या फॉक्स का होगा, और उससे कम उसको खाने वाले लायन का। तो देखा जाए तो सबसे ज़्यादा ई वन, फिर उससे कम, मतलब सबसे ज़्यादा घास का वजन, फिर उससे कम <clears throat> रैबिट का, फिर उससे कम, ठीक है, फॉक्स का, उससे सबसे कम लायन का। तो देखा जाए रिलेशन डेवलप हो रहा है तो अपराइट मिलता है। इसी प्रकार अगर ट्री का ecosystem की बात किया जाए, अगर ट्री का वजन तोला जाए सबसे भारी ट्री होगा, उससे कम वजन पक्षी का होगा, ठीक है, और उससे कम वजन, ठीक है, पक्षी को खाने वाले जो है गिद्ध का होगा। इस तरह देखा जाए तो एक सिस्टम अपराइट मिलता है। और तो हमको याद क्या करना है, हमेशा इन्वर्टेड वाला याद करना है। पिरामिड ऑफ biomass की बात किया जाए तो एक्वाटिक या पॉन्ड का इन्वर्टेड जो है वेट जो है, सॉरी जो है पिरामिड हमेशा इन्वर्टेड मिलेगा। biomass में एक्वाटिक या पॉन्ड का इन्वर्टेड मिलेगा। और पिरामिड ऑफ number की बात किया जाए तो ट्री का ecosystem मिलेगा। तो दो ही इन्वर्टेड मिलेगा दो केस में आपको। अगर बात किया जाए नंबर के केस में हमेशा ट्री ecosystem का मिलेगा, और biomass की बात किया जाए तो हमेशा एक्वेटिक, एक्वेटिक या पॉन्ड ecosystem या ओशियन ecosystem का मिलेगा। चलिए तो इसको हम ट्रिक से याद करते हैं क्योंकि ये बड़ा कंफ्यूजन रहता है, अभी तो याद रहेगा बाद में भूल जाएगा। ट्रेन, ट्रेन ए बी, यही ट्रिक है, इससे हम इन्वर्टेड वाला याद करेंगे। देखिए ट्री ecosystem, टी मतलब tree ecosystem, tree ecosystem, N मतलब, एन को अगर कहा जाए, एन का मतलब नंबर। तो अगर बात किया जाए पिरामिड ऑफ नंबर ट्री का इन्वर्टेड होता है हमेशा। हम इन्वर्टेड की बात कर रहे हैं भाई, हम इन्वर्टेड की बात कर रहे हैं। तो tree train B, train A B याद रखना है। ट्री का number of ecosystem, number of ecological pyramid हमेशा इन्वर्टेड होता है। अब A aquatic, A aquatic, B biomass, और biomass का एक्वेटिक वाला इन्वर्टेड होता है। ये ट्रिक है ट्रेन ए बी। तो आप हमको उम्मीद करते हैं कि आपको जो ट्रेन ए बी समझ में आ गई होगी, ठीक है। पिरामिड, टाइप ऑफ पिरामिड समझ में आया होगा, पिरामिड क्या है वो समझ में आया होगा, ठीक है। अगर समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जल्द ही मिलते हैं नए नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।